दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं कटोरी चाट की ऐसी रेसिपी जिसे आप बिना आटा गूथे, बिना बेले आसानी से बना सकते हैं। साथ में मज़ेदार ग्रीन और खट्टी मीठी चटनी की रेसिपी भी शेयर कर रहे हैं, जिन्हें आप किसी भी तरह के चाट या दही भल्ले के लिए पाँच मिनट में बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम दही तैयार करेंगे। तो इसके लिए मिक्सर जार में हम ले रहे हैं एक कप दही। इसमें एक छोटा चम्मच चीनी डालेंगे और इनको ग्राइंड कर लेंगे और इनको एक बाउल में निकाल लेंगे। एकदम स्मूथ दही बनकर तैयार हो जाएगी। दो से तीन चम्मच दही हमने जार में छोड़ दी थी। अब इसी जार में हम ले रहे हैं एक कप हरा धनिया। थोड़े से पुदीने के पत्ते डालेंगे। दो से तीन हरी मिर्च, एक से दो लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक के टुकड़े डालेंगे, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, थोड़ा सा काला नमक, दो पिंच हींग ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच सादा नमक डालेंगे और दो बड़े चम्मच बीकानेरी भुजिया। इससे चटनी में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। दो से तीन चम्मच हम इसमें पानी डालेंगे और इनको पीस लेंगे। और देखिए कितना अच्छा कलर आया है। इस चटनी को आप हफ्ते भर स्टोर करके रख सकते हैं। ये चटनी समोसे पूरी पराठे के साथ भी बहुत टेस्टी लगती है। अब खट्टी मीठी चटनी बनाने के लिए फिर से हमने मिक्सर जार ली है। इसमें हम ले रहे हैं एक कप गुड़, आधा चम्मच इसमें भुना जीरा पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, खट्टा टेस्ट देने के लिए एक चम्मच आमचूर पाउडर, एक चम्मच हमने चाट मसाला पाउडर ली है। चाट मसाला पाउडर ना हो तो दो चम्मच आमचूर पाउडर डाल दीजिएगा। आधा छोटा चम्मच काला नमक डालेंगे और आधा कप पानी डालकर हम इनको ग्राइंड कर लेंगे। ये खट्टी मीठी चटनी इंस्टेंट बन जाती है और इमली की चटनी जैसी ही टेस्टी लगती है। अब कढ़ाई में हम एक चम्मच तेल गरम करेंगे। इसमें एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक डालेंगे और इनको हल्का भून लेंगे। कुछ सेकेंड भुनने के बाद हम इसमें ये गुड़ और मसालों का पेस्ट डाल देंगे और इनको दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। और देखिए, इसमें हमने बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है। इमली की चटनी बहुत जल्दी गाढ़ी हो जाती है, गुड़ से बना रहे हैं तो इसमें हमें पानी ज़्यादा नहीं डालना है। एक चम्मच हमने खरबूजे का बीज डाला है, इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और इनको थोड़ा गाढ़ा होने तक पकाएंगे। चार से पाँच मिनट बाद देखिए ये थोड़ी थिक हो गई है। इससे ज़्यादा हमें गाढ़ा नहीं करना है क्योंकि ठंडी होने के बाद ये थोड़ी और थिक हो जाती है। इस चटनी को आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। दही भल्ले, आलू चाट, पापड़ी चाट, कटोरी चाट, राजभोग चाट, किसी भी चाट के लिए आप इन्हें इंस्टेंट बना सकते हैं। अब चलिए सबसे पहले कटोरी चाट के लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए एक बड़े बाउल में मैं ले रही हूँ दो मीडियम साइज के उबले आलू, जिनको मैंने रफली कट कर लिया है थोड़े बड़े बड़े पीसेस में। ये मैंने लिया है एक कप उबला हुआ काबली चना। यहाँ पर असेंबलिंग के लिए आप अपने तरीके से कोई भी स्टफिंग तैयार कर सकते हैं। मैं वो बता रही हूँ जो जनरली मार्केट में होती है। इसमें दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे, तीन से चार चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज अगर आप नहीं खाते हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। दो से तीन चम्मच बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच काला नमक। काला नमक चाट वगैरह में बहुत अच्छा लगता है, हो तो ज़रूर डालिएगा। थोड़ा सा हम इसमें सादा नमक डालेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। यहाँ पर मैंने काबली चना लिया है, इसकी जगह आप सफ़ेद मटर, काला चना या किसी भी तरह के स्प्राउट का यूज़ कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है, इसमें आप कोई भी चेंजेज कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच ग्रीन चटनी और खट्टा मीठा टेस्ट के लिए एक से दो चम्मच खट्टी मीठी चटनी और चाट की जान दो चम्मच दही। ये सारी फिलिंग मैं एक साथ तैयार कर रही हूँ। इससे क्या होगा कि जब आप कटोरी चाट सर्व करेंगे तो जल्दी जल्दी आप इनको कटोरियों में लगा सकते हैं, क्योंकि एक एक करके डालने में समय भी लगता है और वो स्वाद नहीं आता है। तो एक बार स्टफिंग बनाकर रख लीजिए और कटोरियों में फटाफट से सर्व करिए, कटोरियाँ सौगी भी नहीं होंगी। अब कटोरी चाट के लिए हम बनाएंगे कटोरी। तो आज हम इस कटोरी को पापड़ से बनाएंगे। यहाँ पर आप लिज्जत पापड़ ले सकते हैं या कोई भी थोड़े छोटे साइज के पापड़ ले सकते हैं। ना हमें आटा गूंथना होगा, ना ज़्यादा मेहनत करना होगा। बस पापड़ लीजिए, इनको पानी में डालिए और इनको हल्का भिगो लीजिए। बस कुछ सेकेंड के लिए इनको पानी में डालना है और इनको निकाल लेना है। इस तरह से पानी में भिगोने के बाद हम इनको एक प्लेट में रखते जाएंगे। हल्का सूखने के बाद देखिए पापड़ नरम पड़ गए हैं और ये आसानी से फोल्ड हो रहे हैं। तो अब एक गिलास या कटोरी ले लीजिए, इसे ऑयल से ग्रीस कर लीजिए जिससे कि ये चिपके नहीं। अब इसके ऊपर पापड़ रखिए और इसे इस तरह से सभी तरफ दबाते हुए फोल्ड कर लीजिए। पापड़ जालीदार हो तो एक साथ दो पापड़ ले लीजिएगा और फोल्ड करने के बाद इनके ऊपर धागा लगा लीजिएगा जिससे फ्राई करते समय ये खुले नहीं। धागा लगाने के बाद हमें इनको तुरंत निकाल लेना है। देर तक रखेंगे तो ये गिलास में चिपक जाएंगे। इस तरह से हमें पापड़ की कटोरियाँ बनाकर तैयार कर लेनी है और इनको फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो इन्हें गैस पर सेक कर भी ले सकते हैं। पापड़ की कटोरियाँ हैं तो गैस पर भी ये आसानी से सीख जाती हैं।
और देखिए इनको हमने उलटते पलटते हुए अच्छे से सेक ली है, ये एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। ये पापड़ की कटोरियाँ बिना झंझट बहुत आसानी से बन जाती हैं, देर तक कुरकुरी रहती हैं, खाने में भी टेस्टी लगती हैं। तो चलिए अब कटोरी चाट की असेंबलिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले कटोरी में डालेंगे हमारी चटपटी वाली स्टफिंग। अब देखिए फिलिंग हमने पहले ही तैयार कर ली है ना, तो हमारी ये कटोरी चाट फटाफट तैयार हो जाएगी। अब इसके ऊपर डाल देते हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ टमाटर, थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसके ऊपर थोड़ी सी हरी चटनी, थोड़ी सी मीठी सौंठ। ऐसी चाट है जिसे बनाते बनाते आपके मुंह में पानी आ जाएगा, साथ में बनाने में भी बहुत मज़ा आएगा। थोड़ी सी दही डाल देंगे, थोड़ा सा बारीक वाला सेव या भुना हुआ पापड़ तोड़कर डाल दीजिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। फाइनली थोड़े से अनार के दाने डालिए और ये लीजिए हमारी ये तैयार हो गई बहुत ही टेस्टी, मुंह में पानी ला देने वाली पापड़ की झटपट बनने वाली कटोरी चाट। जो भी खाएगा आपकी तारीफ ही करेगा। इसमें आपको पांच तरह के चाट का टेस्ट मिलेगा। पापड़ी चाट, आलू चाट, छोले चाट, राज कचौड़ी चाट, समोसा चाट, सभी तरह के चाट का मजा लीजिए सिर्फ एक कटोरी चाट में। कटोरियों को आपको पहले से बनाकर नहीं रखना है, ना कोई मेहनत करना है। फटाफट से पापड़ लीजिए, कटोरी बनाइए, मन चाहे तरीके से स्टफिंग बनाइए, जैसे आलू टिक्की दही भल्ला सर्व करिए, आलू टिक्की दही भल्ला कटोरी चाट बन जाएगी। इस तरीके से कभी भी बनाकर एंजॉय कीजिए बाजार वाली चाट घर में ही। तो दोस्तों बनाइए, खाइए, खिलाइए। कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। जरा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।